हेलो नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। आज के वीडियो में हम आपको जानकारी देने वाले हैं सपने में घोड़ा देखना कैसा होता है। अगर आपको सपने में घोड़ा दिखाई देता है तो ये शुभ सपना होता है या अशुभ सपना होता है, आज के वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे। इसीलिए आपसे अनुरोध है वीडियो को अंत तक जरूर देखना। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो कमेंट के माध्यम से पूछ भी सकते हैं। अब चलिए बात कर लेते हैं सपने में घोड़ा देखना शुभ होता है या अशुभ होता है, क्या कहता है स्वप्न शास्त्र। तो सपने में घोड़ा देखना स्वप्न शास्त्र के अनुसार अच्छा माना जाता है। यह सपना बताता है कि आप शारीरिक और मानसिक रूप से स्वस्थ हैं और आने वाला समय आपके लिए बेहद ही शुभ सपना, शुभ समय रहने वाला है। इसका मतलब है कि आपको किसी काम में जल्द कामयाबी प्राप्त हो सकती है। सपने में घोड़े देखने की विभिन्न अवस्थाओं के बारे में भी हम आपको जानकारी दे देते हैं। अगर एक विवाहित व्यक्ति सपने में घोड़ा देखता है तो उसको कार्य क्षेत्र और पारिवारिक जिम्मेदारियों में सफलता और उत्कृष्टता प्राप्त हो सकती है। घोड़ा यौन शक्ति और कामुकता का भी प्रतीक हो सकता है। सपने में घोड़े की सवारी करना सकारात्मक होता है क्योंकि यह व्यक्ति के जीवन में सकारात्मक बदलाव लाने का संकेत देता है। सपने में काला घोड़ा दौड़ते हुए चुपचाप या चुपचाप खड़ा हुआ दिखाई दे तो इसका अर्थ होता है कि आप जीवन में प्रगति करने वाले हैं। सपने में सफ़ेद घोड़ा देखना राज प्राप्ति का संकेत होता है। इसका मतलब होता है कि आपकी पोस्ट में अपग्रेड हो सकता है, आपका ओहदा बढ़ सकता है समाज में या कार्य क्षेत्र में। अभी के टाइम पर अगर आप एक छोटे अधिकारी या समाज में छोटे पद पर हैं तो आने वाले समय में आपका पद बढ़ सकता है। वहीं अगर बात करी जाए घोड़ा, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं घोड़ा एक राजसी जानवर है जो स्वतंत्रता, कुलीनता, धीरज, आत्मविश्वास, विजय, वीरता और प्रतिस्पर्धा आत्मिक शक्ति का प्रतीक होता है। इसका प्रतीक साहस और स्वतंत्रता से भी जुड़ा होता है। इसलिए आपको सपने में घोड़ा दिखाई दे तो अच्छा ही माना जाता है। अगर आपको सपने में बीमार घोड़ा दिखाई दे तो ये आपके लिए अच्छा नहीं होता है। इसका मतलब होता है कि आने वाले तीन दिनों में आपको विभिन्न प्रकार की चुनौतियां या समस्याओं का सामना करने के लिए तैयार हो जाना चाहिए। यह सपना इस बात का आपको संकेत देता है।